हेलो एवरीवन, आज आप लोगों के लिए मैं पत्ता गोभी roll की रेसिपी लेकर, जिन्हें पत्ता गोभी खाना बिल्कुल भी नहीं पसंद है, इस तरीके के आप roll बना के ज़रूर ट्राई कीजिए, उन लोगों को बहुत पसंद आएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी है ये। आप लोग इसे लंच बॉक्स में, टिफ़िन बॉक्स में या फिर नाश्ता में इसे आप लोग ज़रूर बना के दे सकते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर पत्ता गोभी ले लिया है और पत्ता गोभी आप लोग कौन सा भी साइज़ का ले सकते हैं, मीडियम साइज़ का या भी बड़ा साइज़ का। उस तरीके से इस ऊपर से कटिंग कर लेंगे और उसके एक एक ऐसे भाग हम निकालते जाएंगे, जिस तरह आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। एक साइड में मैंने यहाँ पर एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रखते हैं, उसमें वन टेबल स्पून हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। जब पानी अच्छे तरीके से खौलने लगेगा, गर्म हो जाएगा, जो हमने पत्ता गोभी का एक एक भाग निकाल के रखा था उसे हम इसमें डीप कर देंगे और उसे डालने के बाद में चम्मच से या फिर स्पून से हम अच्छे तरीके से दबा देंगे। वो बर्तन थोड़ा छोटा हो रहा था इसलिए मैंने दूसरे बर्तन में पलटी कर लिया था। आप लोग भी जब उबालिए थोड़ा बड़ा बर्तन ले लीजिए। और इसे उबालने के बाद में कम से कम दो से तीन मिनट उबालने के बाद में इसे पत्ता गोभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। इसे एक एक करके हम पानी से निकाल लेंगे और इसे हम अच्छे तरीके से ठंडा कर लेंगे। और ठंडा करने के बाद में एक हम पैन लेंगे, पैन में एक से दो चम्मच हम यहाँ पर तेल डालेंगे। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद हम यहाँ पर जीरा डाल देंगे और जीरा गर्म होने के बाद में प्याज को डाल देंगे। और प्याज को डालने के बाद में यहाँ पर हम डालेंगे दो से तीन चम्मच यहाँ पर सेंगदाना डालेंगे। अगर आप लोग सेंगदाना नहीं डालना चाहते तो आप लोग हरी वाली मटर या फिर आप लोग कुछ और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम सेंगदाना डाल रहे हैं। सेंगदाना को आप लोग पहले भी रोस्ट कर सकते हैं या फिर आप लोग जैसे मैं कर रही हूँ प्याज के साथ में, इस तरह भी आप लोग इसे पका सकते हैं। और जैसे ही प्याज पक जाएगा तो उसके बाद में एक बारीक कटे हुए हम यहाँ पर गाजर ले लेंगे। अगर आप लोग गाजर नहीं खाते तो आप लोग जो भी वेजिटेबल खाते हैं उसे बारीक करके इसमें ऐड कर सकते हैं। और गाजर और प्याज को अच्छे से पकने के बाद में वन टेबल स्पून में बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। और हरी मिर्ची डालने के बाद में इन सारी चीज़ों को एक सेकंड के लिए हम यहाँ पर रोस्ट कर लेंगे। और उसके बाद में टेस्ट अकॉर्डिंग वन टेबल स्पून हम यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे। और नमक डालने के बाद में इसे मिला लेंगे। और मिलाने के बाद में यहाँ पर मैंने चार से पाँच मैंने आलू को उबाल के छील के अच्छी तरीके से ठंडा कर लिया था, उसे भी हम इसमें डाल देंगे मैश करके। बिल्कुल इसी तरह मैश कर लेना है और ज़्यादा एकदम बारीक मैश नहीं करना है, कुछ कुछ टुकड़े खड़े रहते तो खाने में ये पत्ता गोभी के roll अच्छे लगेंगे। इसे अच्छे तरीके से हम मिला देंगे और मिलाने के बाद में इसमें हम थोड़े से कुछ मसाले इसमें ऐड करेंगे। आधा चम्मच इसमें हम आमचूर पाउडर डालेंगे। अगर आप लोगों के पास में आमचूर पाउडर नहीं है तो आप लोग हाफ टेबल स्पून इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं, सिर्फ हमें यहाँ पर खटास के लिए डालना है। और वन टेबल स्पून हम भुना हुआ जीरा का पाउडर डालेंगे। इसे अच्छे तरीके से हम मिला लेंगे। और मिलाने के बाद में इसमें मैं वन टेबल स्पून में यहाँ पर चिली फ्लेक्स इसमें ऐड कर देंगे।
और इसे एक मिनट के लिए अच्छे तरीके से हम पका लेंगे। बारीक कटा हुआ हम यहाँ पर हरा धनिया डाल देंगे या तो फिर आप लोग बारीक कटा हुआ कड़ी पत्ता डाल सकते हैं। इसे एक प्लेट में ठंडा करने के लिए निकाल लेते हैं। जो हमने पत्ता गोभी को निकाल कर रखा था पानी से अच्छे तरीके से यहाँ पर ठंडा हो गया, इसे हम साइड कर देते हैं। तब तक इसका एक बेसन का घोल बना के रेडी कर लेते हैं। एक से डेढ़ चम्मच हम यहाँ पर ले रहे हैं, बेसन ले रहे हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप यहाँ पर बेसन लिया, आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन टेबल स्पून इसमें हम टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद में इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसमें एक भी लम्स या फिर एक भी गुठली नहीं होना चाहिए। ये जो हम पेस्ट बना रहे हैं ज़्यादा पतला है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, वरना ये चपकेगा नहीं पत्ता गोभी में। और बेसन का घोल को हम साइड में रख देंगे। यहाँ पर एक पत्ता गोभी लेंगे और पत्ता लेने के बाद में उसे थोड़ा सा हम ऊपर का साइड से कटिंग कर देंगे। और जो हमने स्टफिंग बना के रखी थी ना, अच्छे तरीके से ठंडी हो गई है। एक से डेढ़ चम्मच हम स्टफिंग लेंगे और उसे इस तरह बिल्कुल जिस तरह हम पराठा वराठा बनाते हैं ना फोल्ड करके, उसी तरह हम इसे हम रोल बना लेंगे। बिल्कुल चारों तरफ से फोल्ड करके बिल्कुल इसी तरह बना लेना है। एक एक करके हम यहाँ पर बना लेंगे। आपको लोगों को मैं एक और बना के दिखा देती हूँ। इस तरह हम पत्ता लेंगे, जो हमने पत्ता को उबाला था, उबालने के बाद में इसे ठंडा करके लिया था, तो वो पत्ता लेंगे, आलू की स्टफिंग लेंगे और दोनों साइड से अच्छे तरीके से फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड करने के बाद में कुछ इस तरह हो जाएगा। तो इस तरह हम एक एक बना के यहाँ पर रेडी कर लेंगे। और रोल बनने के बाद में हमने जो बेसन का घोल लिया था इसके अंदर इसे हम डीप कर देंगे। आप लोग इसे चम्मच से भी डाल सकते हैं, जिस तरह मैं हाथ से डाल रही हूँ, या फिर आप लोग उस तरह भी डाल सकते हैं। तेल अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए, बिल्कुल भी ठंडा नहीं, अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो एक एक करके इसे हम डीप करके बेसन में और इस तरह तेल में अच्छे तरीके से हम फ्राई कर लेंगे एक गोल्डन कलर आने तक के। और इसे बिल्कुल अच्छे से ही डालिएगा, वरना ये कभी-कभी क्या होता है ना, इसकी स्टफिंग तेल में खुल जाती है। तो इसके लिए बेसन थोड़ा हल्का ना गाढ़ा होना चाहिए, पतला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और तीन से चार मिनट में तो ऐसा अच्छा सा कलर आने तक के हम दोनों साइड से अच्छे तरीके से फ्राई कर लें। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है, रेसिपी पसंद आती है आप लोगों को, तो मुझे प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आप लोग भी इस पत्ता गोभी की रोल को ज़रूर बनाइए, मुझे कमेंट करके बताइए आप लोगों के रोल कैसे बने हैं। तो इसे हमने दोनों साइड से फ्राई कर लिया है, इसे हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ हमारा पत्ता गोभी के रोल, कैबेज के रोल बन के रेडी हो गए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये फ्रेंड्स खाने में ना बहुत ज़्यादा ऊपर से कुरकुरे लगते हैं और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगते हैं। इसे आप लोग ना तब बनाना हो, तब आप लोग को खाना हो, तभी आप लोग इसे फ्राई कीजिएगा। फ्राई करके बिल्कुल भी मत रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ये अच्छे से फ्राई हो गए, इसे हम निकाल लेते हैं। आप लोग इसे हरी वाली चटनी के साथ में या सॉस के साथ में खा सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।